चलिए दे, देखते हैं DC Generator में सीरीज जनरेटर हो गया, शंट जनरेटर हो गया। अब इस वाले वीडियो में Compound Generator कराएंगे। उस वाले वीडियो में Compound Generator करा रहे थे, बट वीडियो का टाइम हो गया था, ज़्यादा लंबा वीडियो खींच रहा था, इसलिए Compound Generator अब नेक्स्ट वीडियो में करा रहे हैं। दोस्तों लास्ट तक देखते रहना, तभी आपको समझ में आएगा कि नोट्स में कोई गलती तो नहीं है, नोट्स कैसी बनी है। कोई भी प्रॉब्लम हो हमारे नोट्स में तो कमेंट ज़रूर करना, यदि आपको पसंद है तो कमेंट ज़रूर करना। Compound Generator ये बोला है कि वह जनरेटर जिसमें फील्ड वाइंडिंग के दो भागों में बांटा जाता है उसे Compound Generator कहते हैं। यानी जो फील्ड वाइंडिंग होती है उसमें फील्ड वाइंडिंग को हम दो टुकड़े में जब बांट दिए उसको ही बोलते हैं Compound Generator। Compound Generator में कितने फील्ड वाइंडिंग तथा कितने फ्लक्स होते हैं। अब जब हम फील्ड वाइंडिंग को दो टुकड़ा कर दिए थे तो वहाँ पे दो फील्ड वाइंडिंग मिलेगी हमें, और दोनों फील्ड वाइंडिंग में अलग अलग मुझे फ्लक्स मिलेगा। पहले को हम नाम दे दिए सीरीज फील्ड वाइंडिंग या शंट फील्ड वाइंडिंग, और दूसरे का नाम दे दिए सीरीज फील्ड फ्लक्स और और शंट फील्ड फ्लक्स। यानी हम एक सीरीज वाइंडिंग बनाए, एक शंट वाइंडिंग बनाए। एक सीरीज फील्ड वाइंडिंग का फ्लक्स मिला मुझे, दूसरा मिला शंट फील्ड फ्लक्स। अगला बोला है Compound Generator में कितनी वाइंडिंग होती है। Compound Generator होता है दोस्तों, उसमें तीन वाइंडिंग मिलती है, shunt field winding, series field winding, armature field winding. Shunt और सीरीज दोनों एक वाइंडिंग थी, हम दोनों को अलग अलग काट दिए, दो वाइंडिंग तैयार हो गई, सीरीज वाइंडिंग, शंट वाइंडिंग। और आर्मेचर फील्ड वाइंडिंग तो रहती ही है, सभी जनरेटर में मिलेगी। वाइंडिंग संयोजन के आधार पर कंपाउंड यौगिक जनरेटर कितने प्रकार के होते हैं? दोस्तों जो वाइंडिंग लगाते हैं, वाइंडिंग का संयोजन यानी कनेक्शन करते हैं, कनेक्शन के आधार पर दो तरह के हमारे जनरेटर मिलते हैं। पहला नंबर है शॉर्ट शंट Compound Generator, दूसरा नंबर है लॉन्ग शंट Compound Generator। यानी जो वाइंडिंग के कनेक्शन के आधार पर दो प्रकार के जनरेटर हमें मिले, एक मिला शॉर्ट शंट Compound Generator, दूसरा मिला लॉन्ग शंट Compound Generator। ये जो शॉर्ट शंट Compound Generator मिला तो इसकी जो परिभाषा देख लेते हैं क्या कह रहा है। शॉर्ट शंट Compound Generator ये बोला है वह जनरेटर जिसमें आर्मेचर तथा सीरीज फील्ड वाइंडिंग श्रेणी क्रम में तथा शंट फील्ड वाइंडिंग आर्मेचर के समानांतर क्रम में जुड़ी हो, वह शॉर्ट शंट Compound Generator कहलाता है।
देख लीजिए क्या कह रहा है, एक बार और रिपीट कर देते हैं। वह जनरेटर जिसमें आर्मेचर, ये आर्मेचर है, ठीक, आर्मेचर तथा सीरीज फील्ड वाइंडिंग श्रेणी क्रम में, ये हमारी सीरीज फील्ड वाइंडिंग आपको दिख रही है, ये है श्रेणी क्रम में। ये परिभाषा देखो, वह जनरेटर जिसमें आर्मेचर तथा सीरीज फील्ड वाइंडिंग श्रेणी क्रम में, सीरीज फील्ड वाइंडिंग आर्मेचर के श्रेणी क्रम में जुड़ी हुई है तथा शंट फील्ड वाइंडिंग आर्मेचर के साथ समानांतर क्रम में, ये जो शंट फील्ड वाइंडिंग है ये हुआ आर्मेचर के साथ पैरेलल क्रम में जुड़ी है, वह शॉर्ट शंट Compound Generator कहलाती है। तो ऐसा generator short shunt compound generator कहलाता है। एक बार और रिपीट कर देते हैं। ऐसी वाइंडिंग जो आर्मेचर के साथ सीरीज में जुड़ी हो, सीरीज वाइंडिंग, और शंट वाइंडिंग जो होती है आर्मेचर के साथ पैरेलल पे जुड़ी हो, ऐसा generator short shunt compound generator कहलाता है। फिर इसके बाद आते हैं, यहाँ पे कुछ फार्मूला आपको दिखा देते हैं। शॉर्ट शंट का आईएसएच करंट निकालने के लिए, लोड करंट निकालने के लिए, आर्मेचर करंट निकालने के लिए, सीरीज करंट निकालने के लिए। देख लो शॉर्ट शंट Compound Generator क्या कह रहा है। शॉर्ट शंट Compound Generator को शंट वोल्टेज तथा टर्मिनल वोल्टेज होते हैं, यानी जो शॉर्ट शंट Compound Generator को शंट वोल्टेज तथा terminal voltage, shunt voltage terminal voltage से अधिक होता है। शॉर्ट शंट Compound Generator पे शंट वोल्टेज टर्मिनल वोल्टेज से अधिक होता है। दूसरा नंबर ये कह रहा है शॉर्ट शंट Compound Generator पे होता है क्या, शॉर्ट शंट Compound Generator में प्रेरित ईएमएफ का मान शंट वोल्टेज से अधिक, यानी जो हमारा ईएमएफ उत्पन्न होता है उसका मान अधिक होता है शंट वोल्टेज से, और शंट वोल्टेज का मान टर्मिनल वोल्टेज से अधिक होता है। तो शॉर्ट शंट Compound Generator पे ही ध्यान रखना है कि टर्मिनल वोल्टेज का मान अधिक होता है, प्रेरित ईएमएफ का मान शंट वोल्टेज से अधिक तथा शंट वोल्टेज का मान टर्मिनल वोल्टेज से अधिक होता है। ये देखो शंट वोल्टेज, ये टर्मिनल वोल्टेज हुआ, ये टोटल वोल्टेज हुआ। अगला नंबर कह रहा है शॉर्ट शंट Compound Generator में आर्मेचर धारा का मान होता है। जो शॉर्ट शंट Compound Generator होता है उसमें जो आर्मेचर धारा होती है लोड धारा तथा शंट धारा के योग के बराबर होती है शॉर्ट शंट Compound Generator.
अगला है शॉर्ट शंट Compound Generator में सीरीज धारा तथा लोड धारा होती है बराबर। सीरीज करंट और लोड करंट दोनों का मान बराबर होता है शॉर्ट शंट Compound Generator में। दोस्तों ये सब क्वेश्चन आंसर है, आप लोग ज़रूर इसको पढ़ लेना, तभी आपको आगे चल के कंपटीशन पे ऐसे क्वेश्चन उठाए जाते हैं। अगला है लॉन्ग शंट Compound Generator, वह जनरेटर जिसमें आर्मेचर तथा सीरीज फील्ड वाइंडिंग श्रेणी क्रम में जुड़ी हो तथा शंट फील्ड वाइंडिंग इन दोनों के साथ समानांतर क्रम में जुड़ी हो, वह लॉन्ग शंट Compound Generator कहलाती है। इसके पहले दोस्तों शॉर्ट शंट Compound Generator पढ़े थे, अब ये आ गया long shunt compound generator. Long shunt compound generator का कह रहा है, एक बार और अच्छे से सुन लो। वह जनरेटर जिसमें आर्मेचर तथा आर्मेचर तथा सीरीज फील्ड वाइंडिंग श्रेणी क्रम पे जुड़ी हो तथा शंट फील्ड वाइंडिंग दोनों के साथ समानांतर क्रम में जुड़ी हो, वह लॉन्ग शंट Compound Generator कहलाता है। उस लॉन्ग शंट Compound Generator जो होता है आर्मेचर और सीरीज फील्ड वाइंडिंग दोनों के साथ हमारी जो होती है शंट फील्ड वाइंडिंग जुड़ी होती है, वही होता है लॉन्ग शंट Compound Generator. यहाँ पे देख लीजिए, ये शंट फील्ड वाइंडिंग हुआ, ये आर्मेचर और सीरीज फील्ड वाइंडिंग हुआ, दोनों के साथ ये फील्ड वाइंडिंग जो है हमारी आर्मेचर के पैरेलल पे जुड़ी है। आर्मेचर और सीरीज फील्ड वाइंडिंग दोनों के साथ पैरेलल पे जुड़ी है, जिसके कारण यह शॉर्ट शंट Compound Generator कहलाता है, ओ sorry long shunt compound generator कहलाता है। चलो आगे चलते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है। लॉन्ग शंट Compound Generator में शंट वोल्टेज तथा टर्मिनल वोल्टेज होते हैं। जो लॉन्ग शंट Compound Generator में शंट वोल्टेज और टर्मिनल वोल्टेज, ये शंट वोल्टेज होता है, ये टर्मिनल वोल्टेज होते हैं बराबर में। अगला कह रहा है लॉन्ग शंट Compound Generator में होता है शंट वोल्टेज का मान ईएमएफ टर्मिनल ईएमएफ से कम। अगला है लॉन्ग शंट Compound Generator पे आर्मेचर धारा का मान, लॉन्ग शंट Compound Generator में आर्मेचर धारा का मान जो होता है लोड धारा तथा शंट धारा के योग के बराबर आर्मेचर धारा होती है।
Long shunt compound generator पे सीरीज धारा का मान होता है I S बराबर आई ए। नोट देख लो, डीसी के किसी भी जनरेटर में प्रयोग होने वाली शंट फील्ड वाइंडिंग पतले तार तथा अधिक टर्न की बनाई जाती है, सबको पता है ये तो। दूसरा है, डीसी के किसी भी जनरेटर में प्रयोग होने वाली सीरीज फील्ड वाइंडिंग मोटे तार तथा कम टर्न की बनाई जाती है, सबको अच्छे से मालूम होगा, जो कभी नहीं पढ़ा हो उसको भी ये पता है। यहाँ फार्मूला दिख, वो न्यूमेरिकल आ गया, न्यूमेरिकल हम बता नहीं पाएंगे, हम पहले ही बता दिए थे, आप लोग ज़रूर निकाल लेना न्यूमेरिकल में क्या क्वेश्चन है और कौन सा फार्मूला लगाया है, निकालना क्या है, क्योंकि यहाँ हम नहीं बता पाते और वीडियो लंबा हो जाता है इसमें डिस्कशन करने में, और आप लोगों को मैं तो शॉर्ट आंसर बताने के लिए बैठा हूँ। अब यहाँ पे फ्लक्स के आधार पर compound generator, जो फ्लक्स के आधार पर compound generator होते हैं कैसे होते हैं, कौन है, देखो। फ्लक्स के आधार पर compound generator, फ्लक्स के आधार पर compound generator दो प्रकार के होते हैं, cumulative compound generator, differential compound generator. अभी इसके पहले बाइंडिंग के आधार पर दो प्रकार के जनरेटर पढ़े थे, लॉन्ग शंट, शॉर्ट शंट। अब आ गया फ्लक्स के आधार पर, फ्लक्स के आधार पर कम्युलेटिव compound generator होता है, डिफरेंशियल compound generator होते हैं। कंपाउंड यौगिक जनरेटर में कौन कौन से फ्लक्स होते हैं? पहला है शंट फील्ड फ्लक्स, दूसरा है संचाई यानी सीरीज फील्ड फ्लक्स। दो प्रकार के फ्लक्स मिलेंगे। अब compound generator यानी यौगिक जनरेटर में कितनी फील्ड वाइंडिंग होती हैं? जो हमारा compound generator था, compound generator में मुख्यतः शंट फील्ड वाइंडिंग और सीरीज फील्ड वाइंडिंग दो ही वाइंडिंग मुझे मिली हैं। अब तीसरी आप लोगों को पता है तो कमेंट करके बता देना भाई। अगला है फ्लक्स के आधार पर कंपाउंड यौगिक जनरेटर कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, cumulative compound generator, differential compound generator. यदि इसके अलावा कोई जनरेटर आपको दिखे तो हमें तुरंत कमेंट करना, हम भी उसमें जोड़ देंगे। फ्लक्स के आधार पर दो प्रकार के जनरेटर होते हैं। अब आता है cumulative compound generator. Cumulative compound generator ये कह रहा है जिस जनरेटर पे शंट फील्ड फ्लक्स तथा सीरीज फील्ड फ्लक्स दोनों मिलने वाले यानी सहसंयोगी स्वभाव के होते हैं उसे कम्युलेटिव compound generator या संचाई यौगिक जनरेटर कहलाते हैं।
एक बार और अच्छे से सुन लो, जिस जनरेटर में shunt field flux, series field flux दोनों मिलने वाले होते हैं, दोनों का फ्लक्स जुड़ता है, यानी सीरीज का और शंट का दोनों का प्लस होता है, वही होता है कॉमुलेटिव Compound Generator. ये उसका डायग्राम कॉमुलेटिव Compound Generator के यहाँ पर डायग्राम देख लेना। और ये देखो फ्लक्स, ये जो पोल है, ये पोलों पर से फ्लक्स बनाने की विधियाँ बता रहा है। दोनों फ्लक्स जुड़ रहे हैं, टोटल फ्लक्स बराबर होता है शंट फील्ड फ्लक्स और सीरीज फील्ड फ्लक्स, दोनों को जुड़ेंगे तो वही होता है cumulative compound generator. Cumulative compound generator में कुल फ्लक्स परिणामी फ्लक्स ज्ञात करने का समीकरण यही है, टोटल फ्लक्स बराबर shunt field flux plus series field flux. Notes कह रहा है लोड में परिवर्तन होने पर, लोड के परिवर्तन होने पर कंपाउंड यौगिक जनरेटर की सीरीज फील्ड वाइंडिंग के फ्लक्स में परिवर्तन होता है, जबकि शंट फील्ड वाइंडिंग के फ्लक्स में परिवर्तन बहुत कम होता है, इसीलिए उसे स्थिर माना जाता है। मतलब फ्लक्स में कोई परिवर्तन नहीं होता, इसलिए उसको स्थिर फ्लक्स माना जाता है। अगला है कॉमुलेटिव Compound Generator यानी संचाई यौगिक जनरेटर में लोड के मान में वृद्धि करने पर कौन से फ्लक्स में वृद्धि होती है। कॉमुलेटिव कंपाउंड जो जनरेटर होता है उसको, उसके मान यानी लोड का मान हम बढ़ाते हैं तो सीरीज फील्ड फ्लक्स के मान में वृद्धि होती है। जो हमारी सीरीज फील्ड फ्लक्स होती है उसके मान में वृद्धि होती है। नेक्स्ट है कॉमुलेटिव Compound Generator यानी संचाई यौगिक जनरेटर के लोड में वृद्धि करने पर परिणामी फ्लक्स, कुल फ्लक्स पर क्या प्रभाव पड़ेगा? कुल फ्लक्स में वृद्धि होगी, टोटल फ्लक्स होता है उसमें वृद्धि होगी, इंप्रूव होता है। नेक्स्ट देख लो, संचाई यौगिक जनरेटर यानी कॉमुलेटिव Compound Generator के लोड में वृद्धि करने पर उत्पन्न विद्युत वाहक बल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? उत्पन्न विद्युत वाहक बल में वृद्धि होती है। यदि कॉमुलेटिव Compound Generator में हम लोड का मान बढ़ाते हैं तो ईएमएफ का मान भी बढ़ेगा। नेक्स्ट है संचाई यौगिक जनरेटर यानी कॉमुलेटिव Compound Generator के लोड में वृद्धि करने पर टर्मिनल वोल्टेज पर क्या प्रभाव पड़ेगा? यहाँ पे टर्मिनल वोल्टेज का मान भी बढ़ रहा है जब हम लोड का मान बढ़ा रहे हैं कॉमुलेटिव Compound Generator में।
अगला है कम्युलेटिव Compound Generator यानी संचाई यौगिक जनरेटर का उपयोग कहाँ किया जाता है? लाइटिंग व्यवस्था पे। जो कम्युलेटिव Compound Generator होता है उसका उपयोग हम लोग लाइटिंग व्यवस्था पे यूज करते हैं। डिफरेंशियल Compound Generator, जिस जनरेटर पे शंट फील्ड फ्लक्स तथा सीरीज फील्ड फ्लक्स एक दूसरे के विपरीत स्वभाव वाले हो उसे डिफरेंशियल Compound Generator या विभेदी यौगिक जनरेटर कहलाता है। अगला है डिफरेंशियल Compound Generator यानी विभेदी यौगिक जनरेटर में परिणामी फ्लक्स कुल फ्लक्स का ज्ञात करने का समीकरण। क्या होता है कि जो कम्युलेटिव Compound Generator था उसमें फ्लक्स का मान बढ़ रहा था, अब इसमें फ्लक्स का मान घट रहा है। ये देखिए total flux shunt field flux होता है, फिर यहाँ पे माइनस लगा है, फिर यहाँ सीरीज फील्ड फ्लक्स, यानी डिफरेंशियल Compound Generator में फ्लक्स का मान घटता है। डिफरेंशियल Compound Generator यानी विभेदी यौगिक जनरेटर के लोड में वृद्धि करने पर सीरीज फील्ड वाइंडिंग के फ्लक्स पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बढ़ेगा, फ्लक्स का मान बढ़ेगा। डिफरेंशियल Compound Generator के लोड में वृद्धि करने पर सीरीज फील्ड वाइंडिंग के फ्लक्स पर क्या प्रभाव पड़ता है? हाँ, सीरीज फील्ड वाइंडिंग जो होती है उसका जो फ्लक्स होता है फ्लक्स बढ़ता है। अगला है डिफरेंशियल Compound Generator यानी विभेदी यौगिक जनरेटर के लोड में वृद्धि करने पर परिणामी फ्लक्स कुल फ्लक्स के मान में क्या प्रभाव पड़ेगा? कुल फ्लक्स के मान में कमी होगी। जब हम लोड का मान बढ़ाएंगे तो उसके फ्लक्स के मान में कमी आती है। आगे है विभेदी यानी यौगिक जनरेटर डिफरेंशियल Compound Generator के लोड में वृद्धि करने पर उत्पन्न विद्युत वाहक बल क्या प्रभाव पड़ेगा? उत्पन्न विद्युत वाहक बल का घटता है। डिफरेंशियल Compound Generator पे लोड का मान बढ़ाने पर ईएमएफ का मान भी घटता है। यदि यहीं पे कम्युलेटिव Compound Generator होता तो उसमें ईएमएफ का मान बढ़ता है। नेक्स्ट है डिफरेंशियल Compound Generator विभेदी यौगिक जनरेटर की लोड में वृद्धि करने पर टर्मिनल वोल्टेज में क्या प्रभाव पड़ता है? टर्मिनल वोल्टेज ऑलरेडी घटेगी क्योंकि यहाँ पे फ्लक्स का मान डिक्रीज हो रहा है, घट रहा है। डिफरेंशियल Compound Generator यानी विभेदी यौगिक जनरेटर का उपयोग कहाँ किया जाता है? आर्क वेल्डिंग के लिए हम लोग डिफरेंशियल Compound Generator का उपयोग करते हैं नॉर्मली। कंपाउंडिंग मात्रा के आधार पर जनरेटर।
यहाँ पे पहला है यौगिक कंपाउंड के आधार पर जनरेटर के प्रकार। ओवर compound Generator होते हैं, लेवल Compound Generator होता है, अंडर Compound Generator, तीन टाइप के जनरेटर होते हैं। अब पहला बता देते हैं ओवर Compound Generator. जिस जनरेटर के लोड में वृद्धि करने पर टर्मिनल वोल्टेज में वृद्धि हो जाती है उसे ओवर Compound Generator कहते हैं। ऐसा जनरेटर जिसके हम टर्मिनल पे लोड बढ़ाते हैं तो उसका ईएमएफ का मान बढ़ता है, उसी को बोलते हैं over compound generator. Over compound generator जिस जनित्र का उपयोग कहाँ किया जाता है? दूर स्थापित लोड के लिए railway line, state line, road line, वहाँ पे हम लोग ओवर Compound Generator को यूज करते हैं। फिर आता है लेवल Compound Generator. जिस जनरेटर के लोड में वृद्धि करने पर टर्मिनल वोल्टेज में कोई परिवर्तन नहीं होता उसे लेवल Compound Generator कहते हैं। अगला है लेवल Compound Generator का उपयोग कहाँ किया जाता है? लेथ मशीन, खराब मशीन, प्रदीप्ति भार, नज़दीकी स्थापित लोड के लिए। यानी लेवल Compound Generator होता है उसमें लोड का मान कम ज़्यादा भी करेंगे तो उसके ईएमएफ में कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा। फिर आता है अंडर Compound Generator. जिस जनरेटर के लोड में वृद्धि करने पर टर्मिनल वोल्टेज घट जाते हैं उसे अंडर Compound Generator कहते हैं। अंडर Compound Generator का उपयोग कहाँ किया जाता है? विद्युत अपघटन व बैटरी चार्जिंग के काम लोडों के लिए अंडर Compound Generator का यूज करते हैं। अब आता है कम्यूटेशन। दोस्तों कम्यूटेशन नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, लंबा वीडियो हो रहा है, आप लोग ज़रूर देख लेना अगला वीडियो कम्यूटेशन क्या है। दोस्तों चैनल पर नया हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।